हेलो फ्रेंड्स, रूबिकल एकेडमी में आप सबका वेलकम है। कल के वीडियो में मैंने टेन क्वेश्चन कराए थे जो कि वायरस पे बेस्ड थे और आज उसी सीरीज़ को हम आगे लेकर के बढ़ते हैं। तो हमने कल तीन क्वेश्चन करवाए थे, आज इलेवन क्वेश्चन से हम शुरुआत करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है वायरसेस कंटेन्स। जैसा कि मैंने बताया था कि जो वायरसेस होते हैं उनमें न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन होता है। जो न्यूक्लिक एसिड होता है वह तो डीएनए होगा, वो या तो आरएनए होगा, और वायरसेस में डीएनए और आरएनए दोनों एक साथ नहीं पाए जाते हैं। ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वायरस में। तो या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा। तो जो अपना सी वाला ऑप्शन है उसमें है आइदर डीएनए और आरएनए, तो ये करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number twelve, which of the following disease is caused by viruses. Virus से कौन सी डिजीज़ कॉज होती है? तो मैंने लेक्चर वाले में बताया था ढेर सारे, उसमें मैंने डिजीज़ बताए थे जो कि वायरसेस से होते हैं। तो यहाँ पे जो पोलियो है हम सब जानते हैं, पोलियो एक वायरल डिजीज़ है, और बाकी टीबी, मलेरिया, लेप्रोसी ये सब तो पता ही है। लेकिन जो पोलियो है ये एक वायरल डिजीज़ है। और आपको बता दें एक नॉलेज के लिए कि पोलियो जो है ये अभी कहा जा रहा है कि इंडिया से इरेडिकेट हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। अब इंडिया में ये डिजीज़ नहीं है, इसे ख़त्म कर दिया गया है। तो ये एक छोटी सी नॉलेज। अब चलते हैं next thirteen question, helical contractile sheath is found in. तो हमने देखा था जब हम बैक्टीरियोफेज का स्ट्रक्चर पूरा देखे थे तो उसमें जो टीएमवी था, टोबैको मोज़ेक वायरस, और एक था बैक्टीरियोफेज। तो बैक्टीरियोफेज का हमें याद है कि ऐसे उसमें ऐसा उसका स्ट्रक्चर था पूरा, ठीक, यहाँ पे उसका टेल पोर्शन था। तो यहाँ पे बोला जा helical contract helical contractile sheath is found in, ये बैक्टीरियोफेज का, ये है हेलिकल कंट्रक्टाइल शीथ बैक्टीरियोफेज का। तो यही पूछा जा रहा है। तो हमें अगर स्ट्रक्चर याद रहेगा, हम थोड़ा सा ध्यान से देखे रहेंगे तो हम काफ़ी इजीली बता सकते हैं। तो अपना जो आंसर है वो है डी होगा, यहाँ पे ये डी है। तो बैक्टीरियोफेज आंसर है अपना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number fourteen, outside the living cell the virus particle is called. Okay, virus particle एक लिविंग सेल के बाहर एक वायरस पार्टिकल को क्या बोला जा रहा है? तो हमने देखा था कि एक मेच्योर वायरस अगर है लेकिन वो इन्वायरमेंट में ऐसे फ्रीली घूम रहा है, किसी एक लिविंग होस्ट पे नहीं है, तो उसे क्या बोला जा रहा है? उसे विरियन बोला जा रहा है।
विरियन आंसर है अपना। सॉरी क्वेश्चन चेंज हो गया। यस, विरियन आंसर होगा। Outside the living cell the virus particle is called virion. ये हमें ध्यान देने वाली बात है। Question number 15, a bacteriophage is consist of. Bacteriophage में क्या क्या होता है ये हमने देखा था। बैक्टीरियोफेज क्या है? virus ही है, बैक्टीरिया पे इन्फेक्ट करने वाला virus है। तो virus में क्या है? न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन है। ये रहा protein and nucleic acid. Bacteriophage consist of protein and nucleic acid. Next question, question number 16, plant virus was first crystallized by. ये भी हमने अपने थियरी वाले पार्ट में देखा था कि प्लांट virus सबसे पहले किसने क्रिस्टलाइज किया था, तो वो स्टेनले हैं। स्टेनले ने सबसे पहले प्लांट virus को क्रिस्टलाइज किया था। थियरी अगर हमें अच्छे से समझ में आया है, हमने अच्छे से देखा है ध्यान से, तो हम काफ़ी इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व करें, क्योंकि अभी तक जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं सब थियरी से ही हैं। Question number 17, cyanophage is a virus that attacks. Cyanophage is a virus that attacks. हम क्या जानते हैं कि जो ये ब्लू ग्रीन एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये इसे साइनोबैक्टीरिया भी बोला जाता है, ब्लू ग्रीन एल्गी को। इसका दूसरा नाम साइनोबैक्टीरिया है। और साइनोबैक्टीरिया पे कोई virus इन्फेक्ट कर रहा है तो क्या हो गया? साइनोफेज हो गया। ये एक अच्छा टर्म है। Cyanophage is a virus that attacks blue green algae. Blue green algae को हम साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं। Helical contractile sheath is found in. Helical contractile sheath is found in bacteriophage. Bacteriophage में हेलिकल कंट्रेक्टाइल शीथ पाया जाता है, जैसा कि मैंने अभी आगे वाले क्वेश्चन में मेंशन किया। 19 question, enzymes are absent in. Enzymes किस किसमें एब्सेंट होते हैं? तो पहले हम ये देखते हैं कि एंजाइम्स का काम क्या होता है। तो एंजाइम्स जो है इन्हीं की वजह से पूरा मेटाबॉलिक प्रोसेस होता है, या तो प्लांट हो गया या तो एनिमल हो गया। और हमें मालूम है कि वायरसेस में अपना कोई मेटाबॉलिक प्रोसेस नहीं होता है, और virus जो है जिस पे भी इन्फेक्ट करता है उसी का मेटाबॉलिक प्रोसेस यूज़ करके वो अपना रिप्रोडक्शन का काम स्टार्ट करता है, उसी के थ्रू कंप्लीट करता है। तो virus है जिसमें कि एंजाइम्स एब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते हैं। तो ये हमें ध्यान देने वाली बात है कि वायरसेस में कोई एंजाइम्स नहीं होता है, इसलिए इसका अपना कोई मेटाबॉलिक प्रोसेस नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number twenty. Which of the following is neither a prokaryote nor an eukaryote. Simple है, ना तो प्रोकैरियोट है ना तो यूकैरियोट है, वो तो एक virus है। virus क्या है? यहाँ पे दिया गया है बी वाले में टीएमवी, तो virus टीएमवी है। या तो इसमें न्यूक्लिक, बस न्यूक्लिक एसिड है और प्रोटीन है, न्यूक्लिक एसिड में या तो डीएनए है या तो आरएनए है। तो ये ना ही प्रोकैरियोट है ना ही ये एक यूकैरियोट है, ये एक virus है। ठीक, चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। Credit for the first crystallization of virus goes to. ये क्वेश्चन अभी पहले आया था लेकिन थोड़ा सा पूछने का तरीका अलग कर दिया गया, क्वेश्चन वही है। तो क्वेश्चन जो है कई तरीके से घुमा करके पूछे जाते हैं, बस वही यहाँ पे है। ये सब क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से पूछा गया है, लेकिन हमें जब हम इन सारे टर्म्स को अच्छे से समझे रहेंगे तो हम काफ़ी ईजिली समझ सकते हैं। ये टर्म हमें याद रखना है, चाहे जैसे पूछा जाए, अगर पूछा जाएगा तो ये टर्म तो होगा ही क्वेश्चन में, crystallization for of virus goes to, तो वो अपने डब्ल्यू एम स्टैनले हैं। ओके, ये हमने थियोरी वाले पार्ट में अच्छे से समझा था। Question number twenty two, virion means, virion क्या है? अभी हमने बताया था कि जब कोई एक मैच्योर virus इन्वायरमेंट में फ्रीली घूमता है, किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म पे नहीं है वो, लेकिन वो एक मैच्योर है कि जैसे ही वो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म पे जाए और डायरेक्ट इन्फेक्शन कॉज करने लगे, तो वही पूछा जा रहा है। वो मैच्योर है, वो इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, कंप्लीट virus है, जो कि ये अपने बी वाले ऑप्शन में दिया गया है। तो हमें ये समझने की बात है कि कंप्लीट फॉर्म ऑफ virus होता है। विरियन क्या होता है? कंप्लीट फॉर्म ऑफ virus होता है। चलते हैं question number twenty three, which one of the following statement is true. पढ़ते हैं सारे स्टेटमेंट्स को। In a virus the protein coat is made up of capsomere. B, virus can multiply in dead cell also. C, virus have their own protein synthesizing system. D, none of these. तो हम देखते हैं बारी बारी से सबको। पहला है in a virus the protein coat is made up of capsomere, ये तो सही है और हमसे यही पूछा जा रहा है, तो हम बाकी को क्यों पढ़ें। तो कैप्सोमियर क्या है? एक सब यूनिट है कैप्सिड का। तो हम थ्री पार्ट में देखे थे कि छोटे-छोटे कैप्सोमियर होते हैं, वो मिल करके एक कैप्सिड बनाते हैं। कैप्सिड क्या है?
प्रोटीन होता है और प्रोटीन की ही कवरिंग होती है virus के चारों तरफ कि वो अपने न्यूक्लिक एसिड को प्रोटेक्ट करके रख सके। तो कैप्सोमियर, कैप्सोमियर के बाद कैप्सिड, और ये प्रोटीन के पार्ट होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी समझने वाली चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number twenty four, bacteriophages. Bacteriophage क्या है? बैक्टीरियोफेज, अब bacteria which infect virus? No. A virus which infect bacteria? Yes, ये हमने पढ़ा था। बैक्टीरियोफेज एक virus है जो कि बैक्टीरिया पे इन्फेक्ट कर रहा है। कंफ्यूज हो सकते हैं हम काफ़ी आसानी से। यहाँ पे फर्स्ट वाले में लिखा है a bacteria which infects viruses. No, एक virus है जो कि बैक्टीरिया पे इन्फेक्ट कर रहा है, ये हमें ध्यान में देना है बिल्कुल। Next question twenty five number question है, proteinaceous infectious particles which lack nucleic acid are known as. बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि एक ऐसा पार्टिकल जिसमें न्यूक्लिक एसिड नहीं है, उसमें बस प्रोटीन है, वो तो प्रियॉन्स है। हमने पढ़ा था प्रियॉन्स क्या है, एक प्रोटीन पार्टिकल है, एक इन्फेक्शियस प्रोटीन पार्टिकल है, एक ऐसा प्रोटीन है जो कि इन्फेक्शन कॉज कर रहा है। Virus, हम एक कंप्लीट virus को अगर हम देखें तो उसमें क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन होता है। हम virus का न्यूक्लिक एसिड वाला पार्ट हटा दें तो बस बचा उसमें प्रोटीन पार्ट, और वो प्रोटीन पार्ट जो इन्फेक्शन कॉज करे। यहाँ पे यही पूछा जा रहा है, infectious, proteinaceous infectious particles which lack nucleic acid are known as protein prions, prions sorry prions है। तो ये काफ़ी अच्छी हमें ध्यान देने वाली बात है कि एक virus का अगर हम न्यूक्लिक एसिड हटा दें तो उसमें प्रोटीन बस बचेगा और प्रोटीन ही इन्फेक्शन कॉज कर रहा है, तो वो प्रियॉन्स हो गया। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब। Question number twenty six, hydrophobia is caused by. जो डिजीज़ हमने सब बताई थी तो उसी में एक ये भी डिजीज़ है, हाइड्रोफोबिया डिजीज़, जो कि एक वायरल डिजीज़ है। Hydrophobia is caused by viruses, इसमें कोई एक्सप्लेन की करने की कोई ज़रूरत तो है नहीं, डिजीज़ है बस। Question number twenty seven, an example of plant virus is. Plant virus का एग्जाम्पल क्या है? काफ़ी आसानी से हम बता सकते हैं, वो है T M V. Plant virus का एग्जाम्पल क्या है? T M V, tobacco mosaic virus. Question number twenty seven, twenty eight, the genetic material of T M V is. Tobacco mosaic virus का जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? क्रोमोसोम होता है, डीएनए होता है, आरएनए होता है, नन ऑफ the above होता है। तो यहाँ पर टीएमवी का जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है। टीएमवी का जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है। चलते हैं twenty nine. Bacteriophage is made up of. Bacteriophage किसका बना होता है? फिर से सारे स्टेटमेंट को हम अच्छे से पढ़ेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे, फिर हम अपना आंसर करेंगे। Proteins only, no. Nucleoprotein. Nucleoprotein कहने को तो ये एक सिंगल वर्ड है न्यूक्लियोप्रोटीन, लेकिन इसमें है क्या? इसमें न्यूक्लिक एसिड प्लस प्रोटीन दो चीज़ें हैं। न्यूक्लियो प्रोटीन में क्या है? न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन दोनों चीज़ों को मिला करके न्यूक्लियोप्रोटीन बोला गया। और बैक्टीरियोफेज में वही है, एक virus है। virus में क्या होता है? न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन, जो कि बोला गया यहाँ पे। तो ये हो गया न्यूक्लियोप्रोटीन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। ओके, तो ये लास्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं दूंगी, इस क्वेश्चन का आंसर आप सब देंगे कमेंट कमेंट बॉक्स में, आप सब इसका आंसर दीजिए, क्योंकि अभी ये जो क्वेश्चन है वायराइड्स और ये तो मैंने अभी पीछे बताया है, तो काफ़ी आसानी से आप लोग इसका आंसर कर सकते हैं। तो अगर आप ये सीरीज़ देख रहे हैं तो आपको पक्का इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना चाहिए, ताकि आपको पता चल सके कि अभी तक आपने कितना सीखा हुआ है। ओके, और अगर आपको ये सीरीज़ पूरा और जो क्वेश्चन का सीरीज़ है जो मैंने थ्री बताया है, अगर आपको ये सब बिल्कुल पसंद आ रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि अगर इतना आप सब करेंगे तो मुझे भी और ज़्यादा आप लोगों के लिए करने में मज़ा आएगा। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। और नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर से क्वेश्चंस लेकर के ही आऊँगी, क्योंकि जितने ज़्यादा हम क्वेश्चन करेंगे उतना ज़्यादा हमें अच्छा लगेगा, हम ज़्यादा कमांड कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट पे, अपने किसी भी टॉपिक पे। तो अगले वीडियो में भी क्वेश्चंस ही होंगे और भूलिएगा मत, आपको लाइक करना है, मैं लिख दूँ क्या, लिख देती हूँ, लाइक करना है प्लस सब्सक्राइब करना है प्लस शेयर करना है प्लस आपको कमेंट भी करना है, इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट करना है। अगर आप इस सीरीज़ को देखे हैं तो आपको ज़रूर करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से क्वेश्चन ही लेकर के आएंगे, इसी का virus का पार्ट होगा। बाय।